Hello friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत करता हूं। और आज का हमारा टॉपिक है lesson number 2, class 10th English, Nelson Mandela long walk to freedom. Class 10th की English को हम कवर कर रहे हैं। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इन वीडियोस को शेयर कीजिएगा ताकि वह भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से, हमारे इस चैनल के माध्यम से अपनी तैयारी अच्छे से कर सकें। ठीक है दोस्तों, तो अब बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना करते हुए आज के वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेसन नंबर 2 है। इससे पे-, अ, इस लेसन को हम स्टार्ट करें इससे पहले मैं आपको बता दूं, लेसन काफ़ी लेंदी है तो इसको हम 2 या 3 वीडियोस में, 2 या 3 पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे। तो प्लेलिस्ट में मैं इनको डाल दूंगा, तो वहाँ, वहाँ से जाकर आप इनको कंप्लीट कर सकते हैं। सबसे पहले देखें तो Nelson Mandela है ना, long walk to freedom किन्ने, किनके द्वारा लिखा गया है, तो इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। और यहाँ पर इनका पूरा नाम लिखा हुआ है नेल्सन रोहिलहला मंडला, मंडेला। ठीक है दोस्तों, लेसन की हम शुरुआत करें इससे पहले बिफोर यू रीड पढ़ते हैं। Apartheid is a political system that separate peoples according to their race. यहाँ पर एक वर्ड आया है अपार्थाइड, इसका अर्थ होता है रंग भेद। क्या अर्थ होता है? रंग भेद। रंग भेद से तात्पर्य यह है कि जैसे आपने सुना होगा कि हिंदुस्तान या भारत पर भी जब अंग्रेज शासन करते थे तो उस समय हिंदुस्तानियों को या भारतीयों को काला कहा जाता था। तो इससे आप भली भांति परिचित होंगे। तो रंग भेद का अर्थ यह है कि उनकी जाति, उनके वंश से उनको सेपरेट रखना, दैट में, that is called apartheid. Next है, can you say which of the 3 countries named below had such a political system until very recently. यहाँ पर 3 देशों के नाम दिए गए हैं, जैसे United State of America, South Africa, Australia. इनमें से कौन सा ऐसा देश है जिसमें रिसेंटली रंग भेद के ऊपर, अ, या रंग भेद से रिलेटेड पॉलिटिकल सिस्टम हुआ है, तो वो है साउथ अफ्रीका। ठीक है, ऑप्शन नंबर 2। आगे बढ़ते हैं। Have you heard of Nelson Mandela? क्या आपने Nelson Mandela के बारे में सुना है? Mandela and his African National Congress spend a lifetime fighting against apartheid. मतलब नेल-, Nelson Mandela और उनकी जो national Congress, African National Congress है, उन्होंने लगभग अपना पूरा जीवन जो है वह रंग भेद के खिलाफ लड़ने में बिताया। Mandela had to spend 30 years in prison. और मंडेला ने लगभग 30 वर्ष प्रिजन में बिताए हैं, मतलब जेल में बिताए हैं। ठीक है, एक थोड़ी सी जानकारी और मैं आपको दे देता हूँ कि जिस प्रकार से इंडिया में, भारत में महात्मा गांधी को माना जाता है, है ना, उनके सत्याग्रहों के कारण उन्होंने जो आंदोलन किए, है ना, सत्य अहिंसा के कारण उन्होंने जो बदलाव किए, जिस प्रकार से भारत में महात्मा गांधी को माना जाता है, ऐसे ही साउथ अफ्रीका में Nelson Mandela को माना जाता है और वहाँ को, वहाँ उनको दक्षिण अफ्रीकाई गांधी के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है दोस्तों, finally democratic elections were held in South Africa in 1994। अंततः दक्षिण अफ्रीका में उन्नीस सौ चौरानवे में डेमोक्रेटिक इलेक्शन हुए and Mandela became the first black president of a new nation. और फिर मंडेला वहाँ के पहले काले प्रेसिडेंट बने एक नए राष्ट्र के। ठीक है, black president. Okay, in this extract from his autobiography, यह जो एक्सट्रैक्ट है, मीन्स ये जो लेसन है, ये उनकी ही जीवनी, उनकी ही ऑटोबायोग्राफी से लिया गया है और उनके ऑटोबायोग्राफी का जो नाम है वो है long walk to freedom. ठीक है, ये उनके ऑटोबायोग्राफी का नाम है और उसी से इस लेसन को लिया गया है। Mandela speaks about his historic occasion, और जो ऐतिहासिक अवसर था, ऐतिहासिक घटना थी, उस समय उन्होंने कहा द इनऑग्रेशन। इनऑग्रेशन का अर्थ होता है उद्घाटन करना। उद्घाटन का अर्थ ये होता है किसी चीज़ की शुरुआत करना, है ना। तो long walk to freedom, उसमें उन्होंने द इनऑग्रेशन, इनऑग्रेशन लिखा हुआ है, है ना, तो उसी से रिलेटेड है यह। Can you guess what the occasion might be, क्या आप इसका अनुमान लगा सकते हैं कि वह ओकेशन किस प्रकार का हो सकता होगा। Check your guess with this news item from BBC of 10 May 1994। यहाँ पर एक वर्ड आया है बीबीसी। बीबीसी का जो फुल फॉर्म होता है, इसका फुल फॉर्म होता है द ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। ठीक है, यहाँ इसमें ये न्यूज़ निकल कर आई थी और इससे आप अपने गेस, अपने अनुमान को एनालिसिस कर सकते हैं। क्या न्यूज आई थी? Mandela becomes South Africa's first black president, ये इसकी हेडिंग थी। Nelson Mandela has become South Africa's first black president after more than 3 centuries of white rule. मतलब वाइट रूल के अगेंस्ट लगभग थ्री सेंचुरीज, थ्री सेंचुरी मतलब सेंचुरी का अर्थ होता है 100। क्या होता है? 100, मतलब लगभग 300 वर्षों बाद साउथ अफ्रीका में कोई ब्लैक प्रेसिडेंट बना था। ठीक है, Mister Mandela's African National Congress ANC party won 252 means 252 of the 400 seats In the first democratic elections of South Africa history. मतलब साउथ अफ्रीका के इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ कि <clears throat> कोई पार्टी 400 सीटों में से दो सौ बावन सीटें लेकर आई। तो ये किसकी पार्टी थी? ये Nelson Mandela की थी और इन्होंने इतिहास रचा था। और आगे बढ़ें, the inauguration ceremony took place in the Union Buildings amphitheatre in Pretoria today. यहाँ पर फिर नए नए वर्ड हमें सीखने को मिल रहे हैं। यहाँ पर एक वर्ड आया है एम्फी थिएटर। एम्फी थिएटर का अर्थ होता है रंगभूमि। क्या अर्थ होता है? रंगभूमि, या फिर इसको नाच गृह घर भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नाच घर। और डिटेल में हम पढ़ेंगे, अभी आगे आएगा तो आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो वहाँ पर द इनऑग्यूरेशन सेरेमनी रखी गई थी, ठीक है। Attend by politicians, dignitaries from more than 140 countries around the world. और दुनिया के लगभग 140 देशों के राजनेता और उच्च पदाधिकारी वहाँ पर उपस्थित थे। उस समय उन्होंने कहा, Nelson Mandela ने कहा था, never never again will this beautiful land experience the oppression of one by another. कभी भी यह सुंदर धरती अब एक दूसरे का उत्पीड़न या एक दूसरे का दमन नहीं देखेगी। मतलब अभी तक जो भी अत्याचार हुए हैं, जो रंग भेद चला है, है ना, राजनीति में, अब इस प्रकार का कोई ऑपरेशन, ऑपरेशन का अर्थ होता है दमन। क्या अर्थ होता है? दमन या उत्पीड़न, तो कभी नहीं देखेगी। Said Nelson Mandela in his address. जब उन्होंने बोला तो उस समय उनके यह शब्द थे, as it is. Jubilant scene on the street of Pretoria followed the ceremony with blacks, whites and coloureds celebrating together. मतलब पहली बार ऐसा हुआ था कि प्रिटोरिया की जो गलियां थीं उसमें भांति भांति के सभी जातियों के सभी रंग के लोग थे, जैसे ब्लैक्स हो गए, वाइट्स हो गए, कलर्ड हो गए, सेलिब्रेटिंग टुगेदर मतलब एक साथ इस जश्न को मना रहे थे। More than 1 lakh South African men, women and children all of races sang and dance with joy. मतलब लगभग एक आ, एक लाख साउथ अफ्रीकन लोग, दक्षिण अफ्रीकी लोग, महिलाएं और बच्चे भिन्न भिन्न जातियों के, वंशों के, रेस का अर्थ होता है वंश या फिर जाति, साथ में उन्होंने गीत गाए और उन्होंने नृत्य किया और आनंद उठाया। ठीक है, अब एक्टिविटी फर्स्ट है तो इसको हम बाद में देखेंगे जब एक्सरसाइज करेंगे। फिलहाल हम लेसन की स्टार्टिंग करते हैं। चैनल पर यदि आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इन वीडियोस को शेयर करें ताकि वह भी अपनी तैयारी अच्छे से कर पाएँ। चलिए, 10th May dawn bright and clear. 10 मई के दिन डॉन का अर्थ होता है बिगिन, मतलब दिन की शुरुआत होना।
तो वह दिन काफ़ी ब्राइट मीन्स चमकीला और साफ था। For the past few days I had been pleasantly besieged by dignitaries and world leaders who were coming to pay their respects before the inauguration. मतलब पिछले कुछ दिनों से मैं बहुत ही प्लीजेंटली मतलब अच्छे से खुशी खुशी बहुत से जो उच्च पदाधिकारी हैं और दुनिया के जो लीडर्स हैं उनसे घिरा हुआ था। यहाँ पर एक वर्ड आया है, अ, बिसीज्ड बाय, इसका अर्थ होता है to be surrounded closely by, मतलब घेर लिया होना या घेरा हुआ होना। आगे बढ़ते हैं। The inauguration would be the largest gathering ever international leaders on South African soil. मतलब दक्षिण अफ्रीकी धरती पर, मिट्टी पर पहली बार किसी उद्घाटन समारोह में इतने अंतर्राष्ट्रीय राजनेता एक साथ इकट्ठे हुए थे। आगे बढ़ते हैं। The ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheatre formed by Union Buildings in Pretoria. Pretoria एक जगह का नाम है, एक सिटी शहर का नाम है। वहाँ पर एक एम्फी थिएटर है, मतलब एक जगह है। देखो और अच्छे से क्लियर में क्लियर करते हैं इसको कि एम्फी थिएटर आखिर होता क्या है। एक रंग मंच कह सकते हैं, रंगशाला उसको कह सकते हैं, रंगभूमि कह सकते हैं। A building without a roof, मतलब एक ऐसी बिल्डिंग जिस पर छत नहीं होता है, with many rows of seats rising in steps, और उसमें जो ऑडियंस की बैठने की जो सीट्स रहती हैं, है ना, वो सीट्स कैसी रहती हैं, जिसे आपने सिनेमा हॉल में देखा होगा कि ऊपर उठती हुई, है ना। एंशिएंट ग्रीस एंड रोम, और इस प्रकार का जो एम्फी थिएटर है वो एंशिएंट ग्रीक और ग्रीस और रोम में हुआ करते थे, ठीक है। तो वहाँ पर ये सेरेमनी रखी गई थी, ठीक है। For decades this had been the seat of white supremacy, और, अ, दशकों से ये जो बैठने की जगह है, ये जो सीट है, इन पर वाइट सुप्रीमेसी थी, मतलब इन पर जो गोरे लोग थे। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, for decades this had been the seat of white supremacy, मतलब ये जो सीट्स थी, बैठने की जगह थी, इन पर गोरे लोगों का प्रभु-, प्रभुत्व ये सुप्रीमेसी थी। And now it was the site of rainbow gathering of different colours and nations for in, uh, for the installation of South Africa's first democracy non racial government. और आज यहाँ पर रंग बिरंगे, मतलब भिन्न भिन्न या नाना प्रकार की जो जातियाँ हैं, अलग अलग वंश के जो लोग हैं वह यहाँ पर एक इंद्रधनुष की तरह या अलग अलग रंग के लोग वहाँ पर आए हुए थे। नॉन रेशियल गवर्नमेंट्स, है ना। और दक्षिण अफ्रीका के पहले डेमोक्रेटिक मतलब लोकतांत्रिक, नॉन रेशियल मतलब गैर नस्ली सरकार का जो है यहाँ पर इनॉग्रेशन कर रहे थे। On that lovely autumn day I was accompanied by my daughter Zenani. और इस ग्रेट लवली ब्यूटीफुल जो सुंदर ऑटम डे था, ऑटम का जो अर्थ होता है वो होता है पतझड़ का। इस दिन मैं मेरी पुत्री जेनानी के साथ था। ऑन द पोडियम, पोडियम का अर्थ होता है छोटा मंच, ठीक है, या चबूतरा। तो जहाँ पर वो खड़े, वे खड़े थे और अपना जो है स्पीच दे रहे थे, तो वो अपनी पुत्री के साथ खड़े हुए थे। Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. तो मिस्टर डी क्लर्क जो थे उन्होंने दूसरे डेप्यूटी प्रेसिडेंट के रूप में शपथ ली। Then Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. और जो थाबो म्बेकी थे वह वहाँ के पहले डेप्यूटी प्रेसिडेंट के रूप में उन्होंने शपथ ली। When it was my turn, और जब मेरा टर्न आया, मेरा टर्न मतलब किसका टर्न, Nelson Mandela का टर्न। ये उनका चित्र बना हुआ है। जब इनका टर्न आता है मतलब शपथ ग्रहण करने का, तो ये क्या कहते हैं देखते हैं। I pledged to obey and uphold the constitution and to devote myself to well-being of republic and its people. Pledged का अर्थ होता है शपथ ग्रहण करना। मैं शपथ लेता हूँ, है ना, कैसी, आई प्लेज्ड टू ओबे कि आज्ञा, ओबे का अर्थ होता है पालन करना, एंड अपहोल्ड मतलब यथावत रखना, बनाए रखना, द कॉन्स्टिट्यूशन मतलब संविधान, है ना। मतलब आपने देखा होगा कि हमारे यहाँ भी जब कोई राजनेता शपथ लेता है तो वो इसी प्रकार से अपने जो है शब्दों का यूज़ करता है कि मैं संविधान का पालन करूँगा और उसको यथावत बनाए रखने का प्रयास करूँगा। To devote myself to well being of a republic and its people. Devote का अर्थ होता है किसी भी चीज़ को अत्यधिक समय देना या फिर एनर्जी देना, डेवोट समर्पण करना, ठीक है। तो यहाँ के गणतंत्र को बनाए रखने के लिए और इसके लोगों के लिए, ठीक। To the assembled guest and the watching world, आए हुए या एकत्रित हुए जो हमारे अतिथि, जो भी वहाँ पर एकत्रित हुए थे अतिथि और पूरी दुनिया जो कि देख रही थी, उनके लिए फिर उन्होंने कहा, क्या कहा, today of today all of us do by our presence here. आज ऑल ऑफ अस डू, हम सब करते हैं, क्या प्रतिज्ञा करते हैं, बाय our presence here, हमारे यहाँ होने के द्वारा, confer glory and hope to new born liberty. Liberty का अर्थ होता है स्वतंत्रता, है ना, आज़ादी। तो ये जो एक नई आज़ादी है, इस नई आज़ादी को हम ग्लोरी और आशा देते हैं। न्यू बोर्न लिबर्टी को हम ग्लोरी देते हैं और आशा देते हैं। यहाँ पर एक और वर्ड आया है कन्फेयर। तो कन्फेयर का जो अर्थ होता है वह अर्थ होता है देना या फिर प्रदान करना। तो ग्लोरी प्रदान करते हैं। Out of the experience of an extraordinary human disaster that lasted too long, मतलब एक मानव, मानव जाति को जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो डिजास्टर हुआ है, must be born a society of which all humanities be will be proud. तो यहाँ पर एक ऐसे समाज का गठन या जन्म होना चाहिए जिस पर कि पूरी मानव जाति गर्व कर सके या गर्व करेगी। We who were outlaws not so long ago. Outlaws का अर्थ होता है अवैध। क्या अर्थ होता है? अवैध। हम, हम मतलब कौन? साउथ अफ्रीकन। तो हम जो कि अवैध नहीं हैं या अवैध हैं, have today been given a rare privilege to be host the nation of the world on our own soil. मतलब कहने का तात्पर्य ये है कि अभी तक हमें काफ़ी लंबे समय से वैध नहीं माना जाता था और आज हम ही पूरी दुनिया के जो यूँ कह सकते हैं कि प्रिविलेज मतलब प्रख्यात है ना, ऐसे लोग, दुनिया के जो जाने माने लोग हैं, उन लोगों को, लोगों का हमारी इस मिट्टी पर हम स्वागत कर रहे हैं, होस्ट कर रहे हैं। We thank all of our distinguished international guest for having come to take position with the people of our country what is after all common victory for justice, for peace and for human dignity. मैं या हम, हम उन सभी उच्च पदाधिकारी, प्रख्यात अंतर्राष्ट्रीय जो हमारे गेस्ट हैं, उन सभी का मैं धन्यवाद देता हूं कि जो आज हमारे देश के लोगों के साथ इस ओकेशन का हिस्सा बन रहे हैं। आफ्टर ऑल इसके बाद a common victory for justice, न्याय के लिए एक विजय, फॉर पीस शांति के लिए, फॉर ह्यूमन डिग्निटी मानव मर्यादा के लिए। We have at last achieve our political emancipation. Emancipation का अर्थ होता है फ्रीडम। क्या अर्थ होता है? फ्रीडम। और फ्रीडम भी कैसी? फ्रीडम फ्रॉम रिस्ट्रिक, रिस्ट्रिक्शन, मतलब रिस्ट्रिक्शन का अर्थ होता है रोक या फिर बंधन, मतलब रोक या बंधन से मिली हुई आज़ादी।
उसको हमने प्राप्त कर लिया है। We pledged ourself to liberate all our people from the continuing bondage of poverty, deprivation, suffering, gender and other discrimination. वो कह रहे हैं कि हमें उन लोगों को भी आज़ाद कराना है जिन्होंने गरीबी, भेदभाव, पीड़ा, है ना, और जेंडर मीन्स भेदभाव करना, अलग-अलग जैसे रंग भेद की बात हो गई, एंड अदर डिस्क्रिमिनेशन, है ना, इस प्रकार के जो उनके हक थे जिनसे वो, अ, अभाव, जिनका उन्हें अभाव था, उनको भी हमें आज़ाद कराना है। फिर से वह उसी लाइन को रिपीट करते हैं, never never and never again shall it be that the beautiful land will again experience the oppression of one by another. फिर से वो यही कह रहे हैं कि यह सुंदर भूमि अब कभी इस प्रकार का अनुभव या इस प्रकार का समय नहीं देखेगी कि जब कोई एक दूसरे को, एक दूसरे का दमन करें या एक दूसरे को उत्पीड़ित करें। ठीक है, the sun shall never set on so glorious a human achievement. अब सूर्य कभी अस्त नहीं होगा इस प्रकार की ग्लोरियस ह्यूमन अचीवमेंट के बाद। Let freedom reign, God bless Africa. आज़ादी को शासन करने दो। R E I G N, इसका अर्थ होता है राज्य करना, शासन करना। तो आज़ादी को शासन करने दो, अफ्रीका को गॉड ब्लेस कहते हैं। ठीक है दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट पार्ट हम जल्दी ही आपके लिए लेकर आएंगे। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। साथ ही आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव, क्लासमेट्स के पास इस वीडियो को शेयर करें। पिछले वीडियोस यदि आपने नहीं देखे हैं तो उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, मैंने प्लेलिस्ट बना दी है। Thank you very much for watching and take care of yourself.